Hello guys, this is Sachin Chauhan and welcome back to the another video. Guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे DEPTH OF FIELD के बारे में कि हम DEPTH OF FIELD को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं photography के अंदर और DEPTH OF FIELD जो है वो होती क्या है। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। So without time waste let's start the video. So guys, सबसे पहले हम DEPTH OF FIELD की डेफिनेशन के बारे में बात करते हैं कि DEPTH OF FIELD होता क्या है। सो गाइस, जो DEPTH OF FIELD है उसका मतलब है कि आपका कितना एरिया फोकस में रहेगा आपकी photograph में, यानी कि उसके नियरेस्ट और उसके फारेस्ट एरिया में कितना एरिया फोकस में रहेगा और कितना एरिया जो है वो blur या डी फोकस में रहेगा। तो बेसिकली अगर हम DEPTH OF FIELD की बात करें तो वो दो तरीके की होती हैं, एक greater DEPTH OF FIELD होता है और दूसरा होता है हमारा shallow DEPTH OF FIELD. अब greater DEPTH OF FIELD क्या होता है और shallow DEPTH OF FIELD क्या है, तो मैं वो आपको क्लियर करता हूँ। गाइज देखिए, greater DEPTH OF FIELD वो होता है जैसे आप आपका सब्जेक्ट है, ठीक है, और अभी आप देख रहे होंगे मेरे इसमें जो मेरा background है वो हल्का सा blur हो रहा है, ठीक है। तो अगर मेरा background बिल्कुल blur ना हो, मैं भी फोकस में हूँ और मेरा जो background है वो भी मेरे फोकस में रहे और मेरा फोरग्राउंड जो है वो भी मेरे फोकस में रहे, तो उसे हम greater DEPTH OF FIELD बोलते हैं, ठीक है। यानी कि सारा फोरग्राउंड टू background जो है सब कुछ फोकस में है, तो इसे हम greater DEPTH OF FIELD मिलते हैं। अब greater DEPTH OF FIELD मिलती किससे है? आपका अपर्चर नंबर इसमें मैटर करता है। अगर आपका aperture number F nine, F eleven, F sixteen ये है तो आपको greater DEPTH OF FIELD मिलेगी। यानी कि जो लैंडस्केप photographer हैं, जो आर्किटेक्चर के जो photographers हैं, वो greater depth of field use करते हैं अपनी photograph के अंदर। सो गाइस, अब हम बात करते हैं shallow DEPTH OF FIELD की। shallow DEPTH OF FIELD क्या होता है गाइस, सुनिए। shallow DEPTH OF FIELD जो है उसमें क्या होता है कि आपका जो सब्जेक्ट है, आप देख रहे होंगे मेरी वीडियो में कि मेरा background हल्का सा blur है, ठीक है। shallow DEPTH OF FIELD में आपका जो सब्जेक्ट है उसका जो background है वो blur होता है, यानी कि जब भी हम किसी का पोर्ट्रेट क्लिक करते हैं तो हम इस तरीके से अपना background जो है वो blur करते हैं, तो इस जो blur को है इसे हम shallow DEPTH OF FIELD बोलते हैं, ठीक है। टेक्निकल लैंग्वेज में इसे shallow DEPTH OF FIELD बोलते हैं। वैसे हम बोल देते हैं कि भाई background blur कर दो यार, इस तरीके से हम वर्ड जो है कॉमनली यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन जब हम स्ट्रीट photography करते हैं तब हम greater depth of field use करते हैं, यानी कि हमारा अपर्चर एफ नाइन, एफ इलेवन और एफ सिक्सटीन के अराउंड रहता है। लेकिन अगर हम किसी का पोर्ट्रेट क्लिक कर रहे हैं और हमें अपने सब्जेक्ट को background से सेपरेट करना है तो हम shallow depth of field use करेंगे, जिसके अंदर हम अपर्चर अपना 1.4, 2.8 या 4, ये आपके लेंस के हिसाब से डिपेंड करता है कि आपका लेंस में कितना अपर्चर सबसे ज़्यादा वाइड जो है वो खुल सकता है। सो आई होप गाइज आपको क्लियर हो गया होगा कि greater DEPTH OF FIELD क्या है और shallow DEPTH OF FIELD क्या है, दोनों का डिफरेंस भी मैंने आपको क्लियर कर दिया है। सो गाइज, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं मेरा वीडियो कैसा लगा, और गाइज मेरे वीडियो को शेयर करें जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं या जो भी स्ट्रीट photography या photography में एंटर कर रहे हैं, आ, क्योंकि मैं इस तरीके की स्ट्रीट photography रिलेटेड और photography रिलेटेड जो वीडियोस बनाता रहता हूँ इस चैनल पे। और गाइज मेरे को सपोर्ट करें क्योंकि मेरे 1000 सब्सक्राइबर होने वाले हैं, तो मेरी वीडियोस शेयर करें ताकि वो और जल्दी हो जाए, और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए। So thanks for watching guys.